नमस्कार दोस्तों, मैं दिनेश, एक बार फिर आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूँ आज मैं फिर आप लोगों के सामने हाजीर हूँ कंट्रोल सिस्टम का एक और नया इंट्रेस्टिंग सवाल लेकर तो देखिए आज हमें क्या करना है steady state error जो है, वो find करनी है given state space equation की help से तो चलिए, शुरू करते हैं बिना देरी किये तो देखिए, जैसा कि हमने पिछले वीडियो में trick देखी थी transfer function हम कुछ इस तरह से find कर लेंगे कि आपका जो equation जो दिवी है ts जो है, वो क्या हो जाएगा 1 upon s square देखिए, यह वाला यहाँ आजाएगा और यह वाला यहाँ चला जाएगा तो plus s plus 1 तो यह तो आपकी transfer function की value हो गई क्योंकि यहाँ पर 1 है तो इसलिए यहाँ पर constant 1 ही रहेगा चलिए, अब state error की यदि हम बात करें तो steady state error क्या होती है अब input आपका unit step है तो इस case में क्या हो जाएगी 1 plus kp हो जाएगी जहाँ kp क्या है तो देखे kp जो है वो आपकी limit as tends to 0 gs होती है अब देखे kp यह दिया आपने निकाल लिया तो steady state error easily calculate हो जाएगी तो gs निकालने के लिए यह क्योंकि यह आपका जो function है यह क्या है gs upon 1 plus gs है अब unity feedback है तो इसलिए यहां hs की value 1 रहेगी तो देखे अब हम इसमें यदि gs निकालने तो gs निकालनेंगे तो क्या करेंगे यदि आप numerator divide by denominator minus numerator करते हैं तो यह किसके equal होगा gs के बराबर होगा न तो चलिए इसमें हम यह करके देखते हैं तो इससे आपके पास जो value आएगी वो क्या रहेगी gs की वो हो जाएगी 1 upon 1s s plus 1 यह जो है आपके पास gs आगया अब यदि आप limit s की limit इसमें put करते हैं तो kp आपके पास क्या आजाएगा kp की value आजाएगी infinity और kp infinity आजाएगा तो es जो है 1 upon 1 plus infinity का मतलब क्या हो गया नीचे divide में infinity है तो that means आपकी उपर जब value आएगी तो वो क्या रहेगी 0 रहेगी steady state error जो है इस question के अंदर आपकी 0 right answer हो जाएगा ठीक है दोस्तों तो आज के लिए इतना ही वीडियो अच्छा लगा तो लाइक केजिए thank you